The exam wire में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे sixty seventh BPSC mains exam 2022 GS question paper 1 जो आज संपन्न हुआ 30 दिसंबर 2022 को। चलिए देखते हैं कैसा था ये प्रश्न पत्र। सेक्शन फर्स्ट से क्वेश्चन नंबर 1 है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के लिए उत्तरदायी कारकों का उल्लेख कीजिए। प्रारंभिक राष्ट्रवादियों के प्रति ब्रिटिश नीतियों की चर्चा करनी है। ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के लिए उत्तरदायी कारकों का उल्लेख करना था। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, trace the course of expansion of western and technical education in Bihar between 1857 to 1947। 1857 से 1947 के मध्य बिहार में पाश्चात्य और तकनीकी शिक्षा के विस्तार के क्रम को अनुरेखित करना है। 38 मार्क्स का क्वेश्चन है। जीएस क्वेश्चन पेपर 1 और 2 दोनों का सोल्यूशन आपको Telegram channel the exam wire से है, वहाँ पर मिल जाएगा आपको। ठीक है, एक सप्ताह के भीतर। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखेंगे, critically analyze the factors responsible for the emergence of Gandhi ji as an eminent nationalist leader. एक प्रतिष्ठित राष्ट्रीय नायक के रूप में गांधी जी के उदय के लिए उत्तरदायी कारकों का आलोचनात्मक विश्लेषण करना है। अच्छा प्रश्न पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 4 देखेंगे, 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन पर एक निबंध लिखना है। क्या यह एक अनायास ही होने वाला आंदोलन था? Was it spontaneous movement? ठीक है, ये प्रश्न भी अच्छा पूछा गया है। 38 मार्क्स का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 5 देखेंगे, discuss the chief characteristics of Mauryan art. मौर्यकालीन कला की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन करना है। ठीक है, ये प्रश्न भी कई बार पूछा गया है अलग अलग राज्यों की इस सिविल सेवा परीक्षाओं में, यूपी पीसीएस में भी पूछा गया है। इसके अलावा एचसीएस के एग्जाम में पूछा गया था। इसमें आप इसको दो भागों में डिवाइड करके विशेषताओं का उल्लेख कर सकते हैं, जैसे राजकीय कला है, लोक कला है। ठीक है, राजकीय कला के अंतर्गत आप लिखेंगे राजप्रसाद है, स्तंभ है, गुहा है, स्तूप है और विहार है। ठीक है, स्तूप के अंतर्गत भी आप उल्लेख करेंगे, जैसे भरहुत स्तूप है, सांची है, सारनाथ का धर्मराज का स्तूप है, तक्षशिला का धर्मराज का स्तूप है, अमरावती है, देवकुठार है, इसके अलावा कनगनहल्ली है। लोक कला की बात करें तो यक्षी यक्षिणी की प्रतिमाएं हैं, इनका थोड़ा संक्षेप में उल्लेख कर देंगे, और मृण मूर्तियाँ हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 6 देखेंगे, write short notes on any two of the following. Santhal uprising, Champaran Satyagraha, Rabindranath Tagore's contribution to the freedom movement. 19 अंक का एक शॉर्ट नोट्स है, दो शॉर्ट नोट्स आपको लिखना है। संथाल विद्रोह तो जानते ही होंगे, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से ठीक पहले संथाल विद्रोह होता है, 1855 और 56। ठीक है, और इसका केंद्र बिहार, झारखंड और बंगाल के सीमावर्ती इलाके थे, पर्वतीय इलाके खास करके, जैसे मानभूम, बड़ा भूम, हजारीबाग है, मिदनापुर है, बांकुरा वीरभूमि है, मुंगेर है, भागलपुर भी है, सिंहभूम भी है। ठीक है, इसके बाद चंपारण सत्याग्रह 1917 में होता है, पहला किसान सत्याग्रह आंदोलन था ये। ठीक है, रविंद्रनाथ टैगोर का स्वतंत्रता आंदोलन में योगदान लिखना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन है सेक्शन सेकंड से, यहाँ पर आपको डिस्कस करना है, discuss the origin, membership, development and objective of Quad, what is its significance for India. Quad की उत्पत्ति, सदस्यता, विकास और उद्देश्यों का वर्णन करना है। भारत के लिए इसका इंपॉर्टेंस क्या है ये भी बताना है आपको, ठीक है। क्वाड के मेंबर आप जानते होंगे, भारत के साथ यूएसए है और ऑस्ट्रेलिया और जापान है, ठीक है। चार देश इसके सदस्य हैं। क्वेश्चन नंबर एट देखेंगे। क्वेश्चन नंबर एट है, अग्निपथ विकास अथवा विनाश की ओर एक पथ है, टिप्पणी करनी है। तो काफ़ी कंट्रोवर्शियल योजना थी केंद्र सरकार की, काफ़ी चर्चा में रही है, आप जानते होंगे, ठीक है। इस पर आपको लिखना था, पक्ष विपक्ष दोनों को लिखना है और बहुत ही संतुलित उत्तर आपको लिखना है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, भारतीय संदर्भ में एक राष्ट्र एक निर्वाचन की अवधारणा का वर्णन करना है। यहाँ पर भी इसके पक्ष विपक्ष में अपने तर्क देना है। तो ये भी काफ़ी चर्चा में रहा है, एक राष्ट्र एक निर्वाचन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन है, रूस और यूक्रेन के मध्य युद्ध का मूल कारण क्या है, इस पर आपको लिखना है। भारत के विशेष संदर्भ में विश्व के राष्ट्रों पर इसके प्रभाव का वर्णन करना है, ठीक है। तो काफ़ी समय से युद्ध चल रहा है, ठीक है, अभी इसका कोई समाधान नहीं निकला है, ठीक है, और मूल कारण क्या है इसका उल्लेख भी आपको करना है, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर इलेवन है, क्वेश्चन नंबर इलेवन है, प्रायः यह आरोप लगाया जाता है कि सत्ताधारी दल अपने निहित स्वार्थों हेतु संवैधानिक संस्थाओं का दुरुपयोग करता है, क्या आप इस मत से सहमत हैं? अपने उत्तर के पक्ष में तर्क देना है, ठीक है। तो ये संवैधानिक संस्थाओं का दुरुपयोग होता रहा है, ठीक है, ये तो हम जानते ही हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत ही संतुलित उत्तर आपको लिखना है, पक्ष और विपक्ष दोनों का ध्यान रखते हुए, ठीक है। यदि एक पक्ष का उल्लेख करेंगे तो आपके अंक जो है कट जाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, यहाँ से स्टेटिक्स शुरू होती है, खंड तृतीय, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन और फिफ्टीन, चार प्रश्न सांख्यिकी से पूछे गए हैं। सभी प्रश्नों का हल आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, उसे आप अवश्य ज्वाइन कर लीजिएगा। The exam wire से टेलीग्राम चैनल है और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ठीक है। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.